Kaise हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, कुछ डिस्कस करेंगे हम और बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन उसके साथ साथ bitcoin के क्या हाल है, क्या अपडेट्स हैं, वो भी डिस्कस करेंगे। तो bitcoin के प्राइस चल रहे हैं सत्ताईस हज़ार के ऊपर। जी हाँ, सत्ताईस हज़ार का लेवल चल रहा है और अभी हम होके आ गए हैं छब्बीस हज़ार नौ सौ पे। तो ये जो दो सौ तीन सौ डॉलर पंप करते करते फिर डंप आ रहा है, है ना, अगर हम देखें लेवल जा तो नीचे ही रहे हैं। पहले अट्ठाईस हज़ार के करीब चल रहे थे, दो सौ तीन सौ डॉलर का डंप आया, सत्ताईस हज़ार सात सौ, पाँच सौ, छः सौ पे चले गए, फिर वहाँ से थोड़ा पंप, फिर नीचे आए सत्ताईस हज़ार दो सौ तक, फिर वहाँ से पंप आया और फिर अब छब्बीस हज़ार नौ सौ तक लेवल आ चुके हैं। मतलब दो सौ तीन सौ डॉलर करते करते हम सीधा ग्यारह सौ डॉलर तक का डंप देख चुके हैं, अट्ठाईस हज़ार के लेवल से छब्बीस हज़ार नौ सौ तक। और ये सब तब हो रहा है जब सीपीआई डेटा आने वाला है कल। कल की डेट बहुत इंपॉर्टेंट है और सीपीआई से पहले ये गेम हो रहा है मार्केट के अंदर। और सीपीआई बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार का, कितना आएगा वो भी देखना ज़रूरी है। लेकिन सीपीआई से पहले गेम होते हैं, लेकिन ये भी गेम हो रहा है और इस बार जो गेम हो रहा है वो नीचे का गेम हो रहा है। हर बार मार्केट क्या करती थी, पंप हो जाती थी, सिनेरियो हर बार सेम नहीं रहता है, ठीक है। तो ये भी गेम ही हो रहा है और सत्ताईस हज़ार के लेवल आ चुके हैं। अगर सीपीआई से पहले मार्केट गिर रहा है तो कहीं ना कहीं सीपीआई के बाद पंप कर सकता है, डिपेंड करता है सीपीआई का नंबर कितना आएगा। तो कल जो भी नंबर आएगा सबसे पहले आपको मिलेगा हमारे Telegram Channel के ऊपर, ठीक है। बारह अक्टूबर की डेट है और टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना, क्योंकि सीपीआई नंबर मिस नहीं होना चाहिए अगर आप ट्रेड ले रहे हैं, मार्केट के अंदर ट्रेड कर रहे हैं तो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट, जितने भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, व्यूअर्स हैं, उन सभी के लिए हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट। और ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि हमने कुछ कॉइन डिस्कस किए थे अक्टूबर मंथ के लिए, ठीक है। आपको कहा था कि आप नज़र रखिएगा और लेने से पहले अपनी रिसर्च भी कीजिएगा, ठीक है। कोई भी crypto खरीद रहे हैं हमेशा रिसर्च ज़रूरी होती है। लेकिन इस वीडियो का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये है वो वीडियो जिसके अंदर हमने ट्वेल्व कॉइन्स फॉर अक्टूबर रखे थे और पॉसिबिलिटी क्या रखी थी सबकी, hundred to two hundred percent rally possible, ठीक है। और कल हमने देखे दो तीन कॉइन इनमें से पंप हो रहे थे, इन्हीं ट्वेल्व कॉइन में से आठ से दस परसेंट, वो भी हमने डिस्कस किए। लेकिन आज एक कॉइन काफ़ी अच्छा बूस्ट हो गया, काफ़ी अच्छा एक्सप्लोड हो गया, वो भी हंड्रेड परसेंट तक। जी हाँ, कौन सा है वो कॉइन? वो कॉइन है रिक्वेस्ट कॉइन, आर ई क्यू। इसको हमने रखा था इस लिस्ट के अंदर अक्टूबर मंथ की। और अगर आप देखेंगे सिर्फ कुछ घंटों के अंदर यहाँ पे हंड्रेड परसेंट तक प्राइस बढ़ गया। पॉसिबिलिटीज़ थी और पॉसिबिलिटीज़ पूरी हो गई। हंड्रेड परसेंट का जंप रिक्वेस्ट कॉइन में, और आज की डेट में ये टॉप गेनर चल रहा है इस टाइम पे। कितना प्राइस चल रहा है डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर आपने ये वीडियो वॉच नहीं किया है अक्टूबर मंथ के कॉइन्स वाला, ठीक है, तो इसको हम इसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। और हंड्रेड परसेंट का रिटर्न जिन लोगों ने रिक्वेस्ट में एंट्री बनाई होगी, हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट उनके हाथ में है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तक ही ये पंप हो चुका है सिर्फ कुछ घंटों के अंदर। तो ये हम आ गए हैं रिक्वेस्ट के चार्ट पे। आज का टॉप गेनर भी यही कॉइन है, टॉप गेनर 74% अभी ग्रीन में चल रहा है, लेकिन 100% तक हुआ आया है। 0.06 से सीधा 0.12 तक, यानी पूरा यहाँ पे डबल होके आया है, ठीक है। और प्राइस अभी और बढ़ सकता है क्योंकि अभी तो अच्छा पंप हुआ है, तो कंटिन्यू चल सकता है ये पंप, ठीक है। तो 75% अभी भी ग्रीन में चल रहा है रिक्वेस्ट कॉइन। नेक्स्ट अपडेट है bitcoin के लाइटनिंग नेटवर्क को लेके। लाइटनिंग नेटवर्क की जहां तक हम बात करें, इसको बड़ी ज़बरदस्त ग्रोथ मिली है पिछले दो साल के अंदर। Bitcoin lightning network growth jump 1200% in two years. पिछले दो साल के अंदर 1200% का जंप देखने को मिला है हमको bitcoin की लाइटनिंग नेटवर्क के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे, Hamas receive 41 million dollar in crypto in lead up to attack on Israel. Israel और hamas फ़लस्तीन आप वॉर देख रहे हो, ठीक है, और कुछ crypto यहाँ पे मिले हैं hamas को। Hamas received 41 million dollar की crypto, है ना, in lead up to attack on Israel. ये अपडेट आ रहा है आ, इस वॉर से जुड़ा हुआ, ठीक है। और वॉर का इम्पैक्ट crypto पे भी पड़ रहा है। अब देख रहे हो bitcoin में भी नमी देखने को मिल रही है हमको। नेक्स्ट अपडेट आ रही है इम्यूटेबल की तरफ से, IMX भी बोल सकते हो, इम्यूटेबल एक्स, और इसकी एक पार्टनरशिप हुई है Amazon वेब सर्विस यानी AWDB और AWS, है ना, Amazon के साथ एक तरह से पार्टनरशिप हुई है और ये बहुत बड़ी बात है। Amazon Web Services and Immutable are working together to shape the future of gaming, है ना। ये एक बहुत बड़ी यहाँ पे अपडेट है IMX को लेके, Amazon के साथ यहाँ पे हाथ मिला है, ठीक है। और क्या इम्पैक्ट रहेगा आने वाले टाइम पे इम्यूटेबल के ऊपर Amazon की इस पार्टनरशिप का, ये भी देखना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी एक्सचेंजेस अपनी सर्विसेज बहुत सारी कंट्रीज़ में बंद कर रही हैं, है ना। कभी बायबिट का यूके में बंद करने का ऐलान होता है, कभी कॉइन बेस का इंडिया में, और अब Bitstamp to end services in Canada by January eight, मतलब जनवरी आठ जनवरी तक का टाइम है। उसके बाद बिटस्टैम्प एक्सचेंज अपनी सर्विस नहीं देगी। कहाँ पे? कनाडा के अंदर। कनाडा के अंदर अपनी सर्विसेज बंद करने का ऐलान कर दिया है, अनाउंसमेंट कर दिया है जनवरी तक बिटस्टैम्प एक्सचेंज ने। तो नेक्स्ट बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है, Fomc की मीटिंग तो नहीं है, इस मंथ के एंड तक होगी। Fomc के इंटरेस्ट रेट का डिसीजन इस मंथ के एंड तक आ सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आज रात तैयार रहिएगा 11:30 पीएम के ऊपर Fomc के मीटिंग मिनट्स रिलीज होने वाले हैं, है ना। आज मीटिंग मिनट्स और कल सीपीआई नंबर्स और ऊपर से वॉर सिचुएशन, सारी सिचुएशंस क्या कर रही हैं, थोड़ा मार्केट को ना इस टाइम पे टाइट रेंज के अंदर बना के रखा हुआ है, ठीक है। और आप देखेंगे यहाँ पे तो चाहे Fomc के मिनट्स हो, चाहे Fomc का इंटरेस्ट रेट का डिसीजन हो, चाहे सीपीआई नंबर हो, कुछ भी हो, इम्पैक्ट पड़ता है। और ये सारे तीनों कॉम्बिनेशन क्या कर रहे हैं, मार्केट को इम्पैक्ट कर रहे हैं। अगले 24 घंटे बहुत इंपॉर्टेंट है, जब तक सीपीआई नंबर नहीं आता और आज रात को Fomc के मिनट्स रिलीज नहीं होते तब तक आपको अलर्ट रहना है, भारी वॉलेटिलिटी रहेगी मार्केट के अंदर। इस Fomc मीटिंग मिनट्स के अंदर जो भी निकल के आएगा हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो Telegram Channel को आप ज्वाइन ज़रूर कर लेना। नेक्स्ट अपडेट है शिबा इनु को लेके। शिबा इनु के शिबेरियम को Support मिला है और साथ के साथ बॉन की लिस्टिंग हो गई है bitcoin ट्री एक्सचेंज के ऊपर। ये टर्की की एक्सचेंज है और इसने बॉन को भी लिस्ट कर दिया अपने प्लेटफॉर्म पे और साथ के साथ शिबेरियम का भी Support ऐड कर दिया। तो बिल्कुल bitcoin ट्री पे अगर आप जाएंगे, which exchange will be the next to do this, और bitcoin ट्री ने यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो शिबेरियम का भी एक तरह से Support और बॉन की नई लिस्टिंग। आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। किसी भी crypto में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।